Let's DIY organic and waterproof kajal, जिसके लिए आपको कॉटन चाहिए और उस पर इस तरीके से अजवाइन को स्प्रेड करके एक बाती बनाकर तैयार कर लीजिए, जैसे आप देख सकते हो वीडियो में। इसके बाद में चार से पाँच बादाम भी ले लीजिए और इस बाती को दिए में रख के सरसों का तेल डाल दें और उसके बाद में दिए के आसपास दो बड़े बर्तन रख दें और दिए को जला लें। दिया जब जल जाए उसके बाद में इस तरीके से उन दो बड़े बर्तन पर प्लेट रख दें कि जो दिए की लौ है वो उस बर्तन पर छुलनी चाहिए। फिर जो हमने बादाम लिए थे उसे इस तरीके से पकड़कर उस दिए की हेल्प से जलाएँ और जब बादाम जले तो उसकी भी लौ उस प्लेट पर लगे ताकि हमें इस तरीके का कार्बन मिल जाए। चारों पाँचों बादाम जलाने के बाद में इस तरीके का मुझे कार्बन मिल गया है। इसे मैं एक पेपर की हेल्प से इकट्ठा कर लूँगी और जब इकट्ठा हो जाएगा उसके बाद जिस भी कंटेनर में आप ये Kajal बना रहे हैं उसमें चार से पाँच बूंदें घी की डालें और उसमें इस कार्बन को ऐड कर दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें और बस आपका ऑर्गेनिक और वाटरप्रूफ Kajal बनकर तैयार है। इसे लगाकर दिखाती हूँ मैं। आप देख सकते हो कि एकदम डार्क ब्लैक कलर का बनकर तैयार हुआ है। ये Kajal आपकी आंखों में किसी भी तरीके का नुकसान नहीं देगा और साथ ही ये वाटरप्रूफ भी है। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा।